Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं कक्षा पाँचवीं और आठवीं के तिथि यहाँ पर परीक्षा तिथि हो चुकी है जारी। यहाँ पर हम देखने वाले हैं इनका टाइम टेबल कैसे डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर कक्षा सातवीं की परीक्षा तिथि कब जारी होने वाली है और यहाँ पर जो परीक्षा की तिथि है वो कितनी तारीख से यहाँ पर स्टार्टिंग होने वाली है। साथ ही साथ इस वीडियो में हम जानने वाले हैं यहाँ पर कक्षा आठवीं में एक यहाँ पर एक योजना चालू की गई है यहाँ पर सी एम जी के द्वारा। तो इसमें यदि आप फॉर्म अप्लाई करते हैं और अप्लाई करने के साथ साथ यदि आप इसमें पास हो जाते हैं तो आपको पर मंथ यहाँ पर एक हज़ार से लेकर बारह सौ रुपये दिए जाएंगे, जो आपको हर महीने आपके खाते में जोड़ कर दिए जाएंगे। और ये आपके कितनी साल तक आएंगे, तो यहाँ पर ये चार साल तक आपको दिए जाएंगे। मतलब यदि आप आठ कक्षा आठ में भरते हैं फॉर्म तो आपको नौवीं में और यहाँ पर दसवीं में, ग्यारहवीं में और बारहवीं तक आपको यहाँ पर ये पैसे आपको मिलने वाले हैं। एक एक हज़ार या फिर बारह सौ रुपये करके आपके हर महीने आपके खाते में ये जमा किए जाएंगे। तो इसके बारे में हम लास्ट में देखेंगे, तो यहाँ पर वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल पर पहले ही आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम ख़राब किए। यहाँ पर पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर जो सूचना दी गई वो क्या दी गई है परीक्षा से संबंधित। तो यहाँ पर कक्षा पाँचवीं और आठवीं के बोर्ड होने की यहाँ पर संभावना जताई जा रही थी कि यहाँ पर कक्षा पाँचवीं और आठवीं की यहाँ पर जो परीक्षाएँ हैं वो बोर्ड परीक्षाएँ होने वाली थी। पर यहाँ पर क्या कर दिया गया, यहाँ पर आदेश देख लीजिए। कक्षा पाँचवीं व आठवीं वार्षिक परीक्षा निर्देश दो हज़ार इक्कीस बाईस यहाँ पर आ चुका है। तो यहाँ पर हमें पढ़ना है, यहाँ पर देख लीजिए क्या क्या है इसमें। तो यहाँ से पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है आर टी ई एक्ट दो हज़ार उन्नीस संशोधन गजट नोटिफिकेशन के उपरांत प्रदेश की कक्षा यहाँ पर पाँचवीं और आठवीं की परीक्षाएं वार्षिक परीक्षाओं के रूप में संबोधित की जाएंगी। यह परीक्षा एक अप्रैल से नौ अप्रैल तक दो हज़ार बाईस की अवधि में संलग्न समय सारणी अनुसार आयोजित की जाएगी। इस बोर्ड परीक्षा नहीं कहा जाएगा। मतलब जो यहाँ पर जो परीक्षा होने वाली है इसे बोर्ड परीक्षा नहीं कहा जाएगा। मतलब यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आपके टीचर वही हो सकते हैं जो आपको पढ़ाते हैं, या फिर बाहर से भी आपके टीचर यहाँ पर कोई अदर टीचर आ सकते हैं, यहाँ पर उनकी ड्यूटी लग सकती है पाँच और आठवीं वालों के एग्ज़ाम में, तो ध्यान रखेंगे। और इनके आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है यहाँ पर, तो यहाँ पर देख लेंगे। अकादमिक वर्ष के अंत में कक्षा पाँचवीं और आठवीं की नियमित परीक्षा राज्य शिक्षा केंद्र के नियमानुसार जिला शिक्षा अधिकारी के नेतृत्व में यहाँ पर संपादित की जाएंगी। मतलब यहाँ पर जो जिलाधिकारी है शिक्षा वाले, यहाँ पर उनके द्वारा यहाँ पर परीक्षा ली जाएगी और यहाँ पर आपके चेकियर भी बाहर से आ सकते हैं। और यहाँ पर जो आपके स्कूल के शिक्षक हैं उनको भी बाहर भेजा जा सकता है और दूसरे स्कूलों के टीचर भी यहाँ पर उपस्थित हो सकते हैं। मतलब आपकी जांच परीक्षा यहाँ पर ली जाएगी। और क्या लिखा है, परीक्षा में बैठने वाला कोई बालक परीक्षा में उत्तीर्ण घोषित किया जाएगा यदि वह सभी विषयों में राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा विनिश्चित यानी सुनिश्चित किए गए अंक या ग्रेड प्राप्त करता है। मतलब कि यदि आप पासिंग मार्क्स लाएंगे, यदि पचास नंबर का आपका पेपर है और यदि आपके उसमें लगभग पंद्रह नंबर आते हैं तभी आप पास माने जाएंगे। और यदि ग्रेड के हिसाब से आएगा तो ग्रेड के हिसाब से आपको नंबर लाने पड़ेंगे। यदि आपके नंबर नहीं आते हैं तो आप उस स्थिति में फेल माने जाएंगे और आपको पुनः से परीक्षा देनी पड़ेगी। इसके बारे में यहाँ नीचे दिया गया, आप इसको पढ़ लीजिए अच्छे से क्या लिखा है।
तो यहाँ इसे पढ़ते हैं। यहाँ दिया गया है, यहाँ पर दिया है पुनः परीक्षा का आयोजन, मतलब यदि जिसके कम नंबर आएंगे या फिर जो मतलब उत्तीर्ण नहीं हो पाएगा परीक्षा में तो उनका क्या होगा। परीक्षा में बैठने वाले कोई बालक यदि राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा सुनिश्चित किए गए अंक, यानी जितने नंबर उनको लाने, यानी पचास नंबर का पेपर है तो पंद्रह नंबर लाना ज़रूरी है और पंद्रह या सोलह नंबर लगभग। और यदि अस्सी नंबर का है या पचहत्तर नंबर का है तो पचहत्तर नंबर में आपको कितने चाहिए, यदि पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होगा तो आपको पासिंग मार्क्स चाहिए पच्चीस नंबर, और यदि सौ नंबर का पेपर है तो आपका ये चाहिए तैंतीस नंबर, और यहाँ पर यदि पचास नंबर का पेपर है तो इसमें चाहिए आपको लगभग सोलह नंबर या पंद्रह नंबर, इतने नंबर आपको पास होने के लिए चाहिए। यदि इससे कम नंबर आते हैं तो आपको यहाँ पर दोबारा से परीक्षा आयोजित होगी तो उसमें आपको पेपर देना होगा। यदि नहीं देते हैं तो अगली वाली परीक्षाओं में, मतलब आप जो अगले साल आएंगे एग्ज़ाम देने के लिए या फिर एडमिशन लेने, तो उसी कक्षा में आपको एडमिशन दिया जाएगा, अगली कक्षा में आपको नहीं दिया जाएगा। जैसे कि आप छः में हैं तो आप अगले साल भी छः में ही रहेंगे, और सात में है यदि कोई तो सेवन्थ में ही रहेगा, फिफ्थ में है तो फिफ्थ में ही, और एट्थ में है तो एट्थ में ही रहेगा यदि इस परीक्षा में पास नहीं होंगे तो। तो यहाँ पर देख लीजिए क्या क्या है। तो यहाँ पर यही कहा गया है, ग्रेड सभी विषयों में प्राप्त नहीं कर पाया पाता है तो उस बालक को विद्यालय द्वारा अतिरिक्त शिक्षण दिया जाएगा, मतलब यहाँ पर और पढ़ाया जाएगा उसके लिए। और शिक्षा परिणाम घोषित होने की तारीख से दो महीने की कालावधि के भीतर उसे उन विषयों में पुनः परीक्षा का अवसर प्रदान किया जाएगा। मतलब यहाँ पर जो परीक्षा हो जाएगी आपकी तो लगभग दो या तीन महीने बाद आपका रिजल्ट घोषित किया जाएगा। तो इसमें जो भी बच्चे फेल हो जाएंगे तो उनको क्या है कि उसको टाइम मिलेगा दो महीने का, तो वो खुद से अध्ययन कर सकता है, या फिर आप जो टीचर हैं उनके पास भी आप इसका सोल्यूशन लेने जा सकते हैं, तो वो भी आपको अध्ययन कराएंगे। तो आइए इनका टाइम टेबल देख लेते हैं, कब से ये परीक्षाएं की जाने वाली हैं यहाँ पर जारी। तो यहाँ पर कक्षा आठवीं का देख लेते हैं हम टाइम टेबल क्या है आपका। तो आठवीं का टाइम टेबल देख लीजिए। तो यहाँ पर टाइम टेबल देख लीजिए, कक्षा आठवीं का वार्षिक यहाँ पर परीक्षा मूल्यांकन कार्यक्रम दो हज़ार इक्कीस बाईस, समय आपका कितना रहने वाला है यहाँ पर नौ बजे से लेकर ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक आपका टाइम रहने वाला है यहाँ पर। तो ये आपका जो पहला पेपर होने वाला है यहाँ पर जो मैं बताने वाला हूँ वो हिंदी मीडियम वालों के लिए, मतलब जो हिंद जिनकी किताबें हैं वो हिंदी में लिखी होती हैं उन्हीं के लिए ये मैं बताने वाला हूँ। तो हिंदी मीडियम वाले अपना टाइम टेबल अच्छे से लिखते चलें। तो यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो आपका जो पहला पेपर होने वाला है वो हिंदी है आपका, तो ध्यान रखेंगे आप, पहला पेपर आपका हिंदी होने वाला है हिंदी मीडियम वालों का। और दूसरा पेपर हमारा यहाँ पर चार तारीख को नहीं होने वाला है, ये चार तारीख हमारे लिए नहीं है, ये चार तारीख को आपका एग्ज़ाम नहीं होगा। फिर आपको अगला पेपर होने वाला है पाँच तारीख को, वो होगा आपका विज्ञान। इसके बाद हमारा अगला पेपर होगा छः तारीख को, जो आपका होने वाला है गणित। और इसके बाद हमारा अगला पेपर होगा सात तारीख को, जो होगा हमारा तृतीय भाषा संस्कृत का। और इसके बाद हमारा अगला पेपर होगा आठ तारीख को, जिसमें हमारा जो पेपर आएगा वो है सामाजिक विज्ञान कक्षा आठ वालों का। इसमें लास्ट को हमारा जो लगने वाला है नौ तारीख में, वो हमारा होने वाला है अंग्रेजी का। तो अच्छे से नोट डाउन कर लेना है इसे। ये हिंदी मीडियम वालों के लिए मैंने टाइम टेबल बता दिया है इसका कि कितनी तारीख से आपका स्टार्टिंग होनी है, यानी एक तारीख से स्टार्ट होगा और चार तारीख को आपका एग्ज़ाम नहीं होना है। यहाँ पर ये इंग्लिश मीडियम वालों का दिया गया है। आपका एक तारीख के बाद पाँच तारीख को होना है, छः, सात और आठ। इसके बाद लास्ट पेपर आपका इंग्लिश का है जो नौ तारीख को होना है। इसको मैं आपको अच्छे से समझा चुका हूँ। अगला पेपर देखते हैं जो class 5th के लिए है। तो कक्षा पाँचवीं वालों का आपका जो यहाँ पर टाइम टेबल है वो भी जारी हो चुका है। उनका भी कितने बजे से होना है, सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक होना है यहाँ पर। तो उनके लिए मैं पहले बता देता हूँ आपको, हिंदी मीडियम वाले जो यहाँ पर छात्र हैं उनके लिए ध्यान रखिएगा। हिंदी मीडियम से जो छात्र हैं उनके लिए बताने वाला हूँ। यहाँ पर जो पहला पेपर आपका यहाँ पर होने वाला है विशिष्ट हिंदी का होगा, मतलब आपका हिंदी पेपर होने वाला है। दूसरा आपका यहाँ पर कोई पेपर नहीं है आपका चार तारीख को, ठीक है, यहाँ पर आपका पेपर नहीं होने वाला है। इसके बाद आपको पाँच तारीख को होने वाला है आपका यहाँ पर होने वाला, ध्यान रखेंगे अंग्रेजी का द्वितीय पेपर हमारा अंग्रेजी होगा। और इसके बाद तृतीय पेपर जो छः तारीख को होने वाला है वो गणित है। इसके बाद चौथा पेपर आपका यहाँ पर होने वाला है अतिरिक्त, यहाँ पर देखेंगे तो हमारा क्या है इसमें, चौथे पेपर में आपका यहाँ पर कुछ नहीं है, क्योंकि आपकी भाषा ना तो हिंदी है यहाँ पर, यहाँ पर ना सामान्य उर्दू है और ना मराठी है। तो सात तारीख को आपका कोई पेपर नहीं होगा। इसके बाद हमारा लास्ट पेपर होगा संस्कृत पेपर यहाँ पर, ठीक है। और यदि आपकी यहाँ पर कक्षा पाँचवीं में अगर संस्कृत यहाँ पर मतलब पर्यावरण आएगा, सॉरी फ्रेंड, यानी यहाँ पर आठ तारीख को आपका पर्यावरण लगने वाला है। और यदि आपका यहाँ पर संस्कृत है तो आपका सात तारीख में आपको संस्कृत का पेपर दिया जाएगा। आशा है कि आपको समझ में आया होगा अच्छे से।
वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आपको उस स्कीम से संबंधित कोई पूरी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा अलग से। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।